Hind Bharat, आपकी अपनी आवाज।
प्यार के लिए दी दर्दनाक मौत, लड़के का कत्ल कर प्राइवेट पार्ट काटा और तो और लड़की का घोटा गला। नमस्कार, मैं पूजा Hind Bharat News में आपका स्वागत करती हूं। यूपी के फिरोजाबाद के रहने वाले प्रेमी जोड़े की हत्या के मामले ने सनसनीखेज खुलासा हुआ है। बता दें कि हॉरर किलिंग का ये मामला सिर्फ यूपी में नहीं बल्कि तीन और राज्यों से जुड़ा हुआ है। पुलिस के मुताबिक प्रेमी जोड़े को लड़की के घर वालों ने दिल्ली में पकड़ा, फिर उनकी हत्या कर लाश को मध्य प्रदेश और राजस्थान में ठिकाने लगाया। चलिए जानते हैं गहराई से इस पूरे मामले के बारे में। दरअसल फिरोजाबाद के रहने वाले युवक और युवती एक दूसरे से प्यार करते थे। परिवार वालों को उनका ये रिश्ता नामंजूर था। इस बीच इकतीस जुलाई को प्रेमी जोड़ा फिरोजाबाद से भागकर दिल्ली आ जाता है, जिसके बाद से लड़की के परिजन उनकी तलाश में जुट जाते हैं। इस बीच युवती के परिजनों ने प्रेमी जोड़े की दिल्ली में खोज कर ली। परिवारजन यहां से उन्हें एम पी के Gwalior ले गए, जहां झांसी हाईवे पर युवक की बेरहमी से हत्या कर दी गई। इतना ही नहीं, आरोपियों ने युवक का प्राइवेट पार्ट भी काट दिया और तो और हत्या के बाद युवक का शव झाड़ियों में फेंक कर वो भाग गए। वहीं दूसरी तरफ लड़की के परिजनों ने युवती की भी हत्या कर दी। उसका शव यहां से सौ किलोमीटर दूर राजस्थान के धौलपुर में झाड़ियों में फेंका गया। प्रेमी जोड़े की हत्या करने के बाद लड़की के परिजन घर आ गए। अब सवाल ये उठता है कि आखिर ये हत्या का खुलासा हुआ कैसे? दरअसल Gwalior पुलिस ने एक युवक की लाश पांच अगस्त को बरामद की। पुलिस ने अज्ञात लोगों के खिलाफ हत्या का मामला भी दर्ज किया और जांच भी शुरू की, लेकिन इन सब में युवक के बारे में कोई भी खुलासा नहीं हो पा रहा था। इस बीच युवक के पिता ने बेटी की गुमशुदगी की रिपोर्ट दस अगस्त को फिरोजाबाद में दर्ज कराई। इसी दौरान राजस्थान के धौलपुर में एक युवती की लाश पुलिस ने बरामद की, जिसका गला घुटा हुआ था। कई दिनों से खाली हाथ पुलिस को दोनों हत्याओं के बीच किसी कनेक्शन का अंदेशा हो रहा था। मामले से पर्दा उस समय उठा जब फिरोजाबाद पुलिस ने Gwalior पुलिस से संपर्क किया। पता चला कि Gwalior पुलिस को जो लाश मिली थी वो फिरोजाबाद के लड़के की थी। ध्यान दीजिएगा, यहां से कड़ियां जुड़नी शुरू हुई। पुलिस ने लड़की के परिजनों के नंबर खंगालने शुरू किए। इन सब में पता चला कि उसका कनेक्शन उस Gwalior वाले लड़के की हत्या से ही जुड़ा हुआ है। इसी आधार पर पुलिस ने लड़की के पिता, चाचा और दो अन्य लोगों को हिरासत में लेकर पूछताछ की तो हत्याकांड से पर्दा उठ गया। बताया गया कि आरोपियों ने हत्या की बात कबूल कर ली है। हालांकि उन्होंने पहले हत्या कर शवों को यमुना नदी में फेंकने की बात की थी। आगे की जानकारी के लिए बने रहे हमारे साथ, देखते रहें Hind Bharat News.
देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहें हिंद भारत। लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।